Hello everyone, welcome to Physio Academy. All India Institute of Physical Medicine and Rehabilitation Mumbai Maharashtra में masters of physiotherapy and fellowship course in rehabilitation physiotherapy के एडमिशन स्टार्ट हो गए हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे MPT admission के बारे में और एक दूसरा वीडियो होगा इसके बाद जिसमें हम बात करेंगे fellowship course in rehabilitation physiotherapy. तो सबसे पहले बात करते हैं कि इस कॉलेज में सीट्स कितनी हैं एम के लिए और फ़ीस कितनी है इस कॉलेज की। तो टोटल इसमें सिक्स सीट्स है, ठीक है, छः सीट है MPT course के लिए, जिसमें से तीन सीट है वो ऑल इंडिया कोटा के लिए है, मतलब कि इंडिया में से कहीं भी bachelors of physiotherapy plus six महीने की कंपलसरी इंटर्नशिप की है तो आप इस सीट्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और तीन सीट रहेगी वो महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स के लिए है, passed bachelor of physiotherapy from university in Maharashtra, okay, ये तीन सीटें उनके लिए है। डिवीजन कैसे है, तो जो तीन सीटें हैं उसमें से एक है वो जनरल कैटेगरी के लिए है जो मस्कुलोस्केलेटल के लिए है, और दो सीटें हैं वो न्यूरो के लिए है जिसमें से एक ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए है और एक है वो एससी कैंडिडेट्स के लिए। ओके, ऐसे तीन सीट अवेलेबल हैं। कि इसका एडमिशन होगा वो थ्रू एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा और उसके एंट्रेंस एग्ज़ाम के बाद उनका मेरिट लिस्ट बनेगा। ओके, अब देखते हैं इस कॉलेज की फ़ीस कितनी है, ठीक है। सो MPT मतलब मास्टर्स ऑफ physiotherapy की इसमें टोटल फीस रहेगी वो होगी, वो है eleven thousand nine hundred rupees, जिसमें से आपको थ्री हंड्रेड रुपीज़ होगी वो एडमिशन फ़ी होगी। इसमें से ट्यूशन फ़ी है वो सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ है। ओके, सिक्योरिटी डिपॉजिट रहेगी वो वन थाउजेंड रुपीज़ होगी, वो रिफंडेबल होगा। ओके, देन आपकी स्पोर्ट्स क्लब फ़ी रहेगी three hundred rupees, library fee five hundred rupees, three hundred fee रहेगी वो आपकी स्टेशनरी है एंड आई कार्ड फ़ी रहेगी, ठीक है। और द लास्ट रहेगी वो लाइब्रेरी फ़ी होगी, दैट इज़ रिफंडेबल, वो टू थाउजेंड रुपीज़ होगी, ठीक है। तो आप जो ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ पे करेंगे उसमें से थ्री थाउजेंड आपको रिफंडेबल मिल जाएगा, ठीक है। ओके, हम देखते हैं इस कॉलेज के लिए आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो मास्टर्स ऑफ physiotherapy, ठीक है, ये दो साल का कोर्स रहेगा। Course affiliated to Maharashtra University of Health Science M U H S Nashik से। It is recognise by the Maharashtra O T and P T council Mumbai, ठीक है।
इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए MPT admission के लिए, तो इस open to physiotherapist holding a bachelor's degree in physiotherapy, तो आपके पास आपकी बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए from a recognise university with the completion of six month of compulsory internship. Okay, date of completion of internship on before thirty first July two thousand twenty three. Okay, आपको ये पूरी इन्फॉर्मेशन होगी उनके वेबसाइट पर से आप डाउनलोड कर सकते हैं W W W dot A I I P M R dot G O V dot in पर से, ठीक है। इसके साथ ही आपको एक अटैच एप्लीकेशन फॉर्म भी मिलेगा, वो आप डाउनलोड करके उसकी प्रिंट निकाल के आपको फिलअप करके इनके इस कॉलेज पे भेजना होगा इस एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए अप्लाई करने के लिए, ठीक है। ओके, नाउ एप्लीकेशन फ़ी कितनी है, तो application fee is six hundred fifty rupees for each course to be paid along with application form. तो अगर अगर आप दोनों कोर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो जनरल कैटेगरी के लिए ये फ़ी होगी one thousand one hundred fifty rupees, S C S T और पी एच कैटेगरी कैंडिडेट के लिए होगी वो नाइन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ होगी अगर आप दोनों कोर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो। All payments will be accepted in the form of demand draft or pay order drawn in favor of Director AIIPMR payable at Mumbai from any nationalized bank only. Payment in other form will not be accepted. तो आपको इनका जो एप्लीकेशन फॉर्म की जो अमाउंट फ़ी है उनका डीडी सेंड करना होगा, ठीक है, along with the application form. ये एप्लीकेशन फॉर्म आप डायरेक्ट वहाँ पे सबमिट कर सकते हैं, ठीक है, room number two zero one second floor during the office time, और आप वहाँ सेंड भी कर सकते हैं। Can be send by post on the institute address on before sixteenth August two thousand twenty three. Okay, तो लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने की वो है सिक्सटीन्थ अगस्त टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री से पहले आपकी एप्लीकेशन आपको सेंड कर देनी है, ठीक है। उसके साथ candidate are suppose to attach self addressed envelope, आपको एक एनवलप भी साथ भेजना होगा, उसके साथ आपको एक एडमिट कार्ड भी भेजना होगा। या आपको एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करके भेजना है वो भी इसमें लिखा है, ठीक है। Okay, stipend is not admissible for this course conducted. तो ओके, तो MPT course या फेलोशिप कोर्स किस किसी कोर्स के लिए यहाँ पे स्टाइफन अवेलेबल नहीं है।
ओके, entrance exam के पैटर्न क्या रहेगी, तो आपका वन एंड हाफ आवर का एग्ज़ाम होगा। ओके, ये हंड्रेड मार्क्स का एग्ज़ाम होगा। MPT के लिए जो फर्स्ट सेक्शन वन होगा वो मेडिकल सेक्शन होगा, मतलब आपके मेडिकल जो भी सब्जेक्ट है उनके क्वेश्चन होंगे फिफ्टी मार्क्स के, और section three for physiotherapy section, मतलब आपके बीपीटी के फिफ्टी क्वेश्चन होंगे इसमें। तो टोटल हंड्रेड MCQ पूछे जाएंगे और इसके लिए आपको वन एंड हाफ आवर मिलेगा। There will be no negative marking, मतलब कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। इस एंट्रेंस एग्जाम का syllabus क्या रहेगा, तो बैचलर्स ऑफ physiotherapy का syllabus होगा वो Maharashtra University of Health Science M U H S Nashik, और ये अवेलेबल होगा इनकी website पे W W W dot M U H S dot A C dot in पर से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, आपका entrance exam twenty seven of August two thousand twenty three Sunday को होगा। टोटल मार्क्स हंड्रेड हो गए और इस आपका रिपोर्टिंग टाइम होगा ten thirty A M. Okay, और आपका एग्जामिनेशन स्टार्ट होगा इलेवन ए एम को, ग्यारह बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक आपका एग्ज़ाम रहेगा। ओके, अब एग्ज़ाम कहाँ हुआ? लाला लाजपत राय कॉलेज, लाला लाजपत राय मार्ग, हाजी अली गवर्नमेंट कॉलोनी, महालक्ष्मी Mumbai, वहाँ पे एग्ज़ाम होगा। और आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आपको एक ओरिजिनल फ़ोटो आइडेंटिटी प्रूफ आपके साथ लेके जाना होगा अलॉन्ग विथ एडमिट कार्ड। ठीक है, हमने फ़ी देख ली, टोटल फ़ी इसकी ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ है टोटल फ़ी, जिसमें से थ्री थाउजेंड होगा वो रिफंडेबल है। हमने सीट्स भी देख ली, टोटल सीट है इसकी सिक्स। में अगर आपका एडमिशन फाइनल हो जाता है तो आपको बॉन्ड भी करना पड़ेगा ऑफ रुपीज़ वन लाख। इसमें हॉस्टल अवेलेबल है। The institute has very limited hostel facility. Okay okay, हमने बात कर ली टोटल सिक्स सीट्स है, थ्री है ऑल इंडिया कोटा के लिए और तीन सीट है वो महाराष्ट्र कैंडिडेट्स के लिए है। ये रहा इसका डिवीज़न, ये रहा इनका एड्रेस जहाँ पे आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसके साथ एडमिट कार्ड है और डिमांड ड्राफ्ट, ये तीनों चीज़ें यहाँ पे सेंड करनी होगी। All India Institute of Physical Medicine and Rehabilitation. और याद रहे लास्ट डेट होगी वो sixteen August two thousand twenty three last date है एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने के लिए। और इसके नीचे सारे फॉर्म्स दिए गए हैं। ओके, इनका आपको प्रिंट आउट निकाल के इनको फिलअप करके आपको वहाँ पे सेंड करना है। ये रहा एप्लीकेशन फॉर्म। ठीक है, आप जिस कोर्स के लिए भी अप्लाई कर रहे हैं उस पर टिक मार्क करना होगा, मास्टर्स ऑफ physiotherapy और fellowship course in rehabilitation physiotherapy. ये सारी डिटेल है।
डिक्लेरेशन फॉर्म, ये रहा एडमिट कार्ड। ओके, ये भी आपको प्रिंट आउट निकाल के फिलअप करके वहाँ पे सेंड करना है, ठीक है। आपको दो सेंड करने हैं, ठीक है। ये आपको दो एडमिट कार्ड होंगे, वो वहाँ पे आप सेंड कर सकते होंगे। ओके, तो आप ये वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इन गूगल आपको इनकी वेबसाइट पे जाना होगा। ये रही पहली, जिसमें से O T P T T three आप वहाँ पे क्लिक करके आप ये ब्रोशर डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। Thank you for watching.